ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Juvenile Delinquency. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे preventive medicine in obstetric, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला टॉपिक और बहुत ही ज्यादा important topic, that is juvenile delinquency. ठीक, तो भाई Juvenile Delinquency जो होता है वो मुख्यतः दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है जुवेनाइल, एक है Delinquency, और इन्हीं का मतलब हमको समझना है। जुवेनाइल का मतलब क्या है? जुवेनाइल का मतलब है कि ऐसा कोई लड़का या लड़की जिसने 18 साल कंप्लीट नहीं किए हैं, that is a juvenile. ठीक, और Delinquency का मतलब क्या होता है? Delinquency का मतलब होता है कि नॉर्मल जो यूथफुल बिहेवियर है, नॉर्मल जो यंग बच्चे होते हैं उनका जो नॉर्मल बिहेवियर है, खेलना कूदना हंसना गाना, उससे थोड़ा डेविएट हो जाना, एबनॉर्मल बिहेवियर की तरफ चले जाना, that is Delinquency. ठीक, तो Juvenile Delinquency का मतलब क्या होगा? Juvenile Delinquency का मतलब होगा कि 18 साल से कम उम्र का बच्चा, लड़का या लड़की, जो कि नॉर्मल बिहेवियर से अलग हो जाता है या डेविएट हो जाता है, उसको कहते हैं Juvenile Delinquency. और दूसरी भाषा में जो मुख्यतः ज्यादातर इस्तेमाल होता है that is deliquent. Deliquent का मतलब होता है एक ऐसा बच्चा जिसने कोई अपराध किया हो या ऑफेंस किया हो, that is deliquent. तो मुख्यतः Juvenile Delinquency जो शब्द होता है वो किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? ऐसा कोई बच्चा जिसने कोई अपराध किया हो उसको Juvenile Delinquency कहते हैं या उस बच्चे को deliquent कहते हैं। अब इसके तहत एक एक्ट भी आया, क्योंकि हमने क्या कहा, हमने ये कहा कि 18 साल से कम उम्र का जो बच्चा है वो जुवेनाइल कहा जाएगा। अब अगर वो जुवेनाइल है तो बट ऑब्वियसली उसको बड़ों की कोर्ट में तो नहीं रखा जाएगा कि बड़ों के अपराध के जैसे उसको भी दंड दिया जाए या सजा दी जाए। मगर, मगर एक्ट जो था जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 में जो आया था, उसने इस एक्सेप्शंस को अलग करते हुए कहा कि ऐसा कोई बच्चा जो 16 या उसके ऊपर वाला है और उसने कोई बहुत जघन्य अपराध किया है जैसे कि रेप या मर्डर, ऐसी सिचुएशन पे उस पे अडल्ट के जैसा ट्रायल किया जा सकता है कोर्ट में और अडल्ट के जैसी सजा भी सुनाई दी जा सकती है। समझ गए? ये सब कब हुआ था अगर आपको याद हो तो निर्भया कांड हुआ था, उसके बाद काफी हो हल्ला मचा था और सही भी था कि उसमें से जो एक बच्चा था ना उस वो जुवेनाइल था। जुवेनाइल के तहत उसको कहा गया था कि भाई वो इतना जघन्य सज़ा नहीं दी जा सकती। तब ये चीज़ आई थी कि भाई जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जो है उसमें कुछ चेंजेस किए जाएं जिसके तहत ये डिसाइड किया गया था कि भैया 16 या उसके ऊपर वाला अगर है और कोई बहुत बुरा कृत्य किया गया हो जैसे कि रेप या मर्डर, तब ऐसी सिचुएशन में वो जो बच्चा है उस पर भी अडल्ट के जैसा ट्रायल किया जा सकता है कोर्ट में और उस पर कड़ी से कड़ी सजा उसको मिल सकती है। ठीक, सही भी था। तो ये होता है आपका जुवेनाइल और juvenile delinquency और deliquent. अब जो delinquency होती है भाई, हमने तो ये कह दिया delinquency का मतलब होता है deviation from the normal youthful behaviour, मगर किस तरफ जाता है फिर बच्चा? आ, ऐसे बच्चे जो कि हैबिचुअली डिसोबीडिएंट होते हैं कि घर पे माता पिता की बात नहीं मानते हैं, जो कहो उसका उल्टा करते हैं, हैबिचुअली डिसोबीडिएंट होते हैं, ऐसे बच्चे delinquency में आते हैं। या फिर ऐसे बच्चे जो जो घर ही छोड़ के चले जाते हैं गुस्से गुस्से में, वो भी delinquency में आ जाएंगे। या इनफैक्ट ऐसे बच्चे जो एंटी सोशल एक्टिविटी या असामाजिक कार्य या कृत्य में लगे रहते हैं, उनको भी हम delinquency की तरफ कह सकते हैं कि ये लोग delinquency की तरफ जा रहे हैं। ठीक, तो इतना समझ में आ गया कि juvenile delinquency क्या होता है। इन जनरल भाषा में बच्चे जो अपराध करते हैं उसे juvenile delinquency कहते हैं। दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, जुवेनाइल और delinquency. जुवेनाइल का मतलब होता है कि बच्चे जिन्होंने 18 साल कंप्लीट नहीं किए हैं। Delinquency का मतलब होता है कि नॉर्मल यूथफुल बिहेवियर से डेविएट हो जाना। ये delinquency के तहत कौन-कौन से लोग आएंगे? ऐसे लोग जो बात नहीं मानते हैं, घर छोड़ के भाग जाते हैं, एंटी सोशल एक्टिविटीज में लगे रहते हैं, ये सब लोग delinquency में आएंगे। जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के तहत आया था, उसमें आपको याद रखना है कि 16 या उसके ऊपर का अगर कोई लड़का या लड़की है और उन्होंने अगर कोई जघन्य अपराध किया है जैसे कि रेप और मर्डर, तो उन पे एडल्ट्स के जैसा कोर्ट में ट्रायल चलाया जा सकता है और उनको सजा दी जा सकती है। इन जनरल deliquent का मतलब क्या होता है? Deliquent का मतलब होता है कि ऐसा बच्चा जिसने कोई अपराध किया हो। ठीक, तो इतना समझ में आ गया। तो ये बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है वाइवा के पॉइंट ऑफ व्यू से, एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी लाइनें इस स्लाइड की। ठीक, अब थोड़ी सी जानकारी कि भैया इंसिडेंस, इंसिडेंस का मतलब क्या होता है? PSM में आप इंसिडेंस प्रेवलेंस पढ़ोगे, इंसिडेंस का मतलब होता है कितने नए केसेस, तो कितने नए केसेस लगभग, तो अगर हम बात करें इंसिडेंस की तो ज्यादातर जो juvenile delinquency होती है वो ऐसे बच्चे जो 15 साल के ऊपर के हैं उनमें ज्यादातर ये juvenile delinquency देखी जाती है और उसमें भी वो लड़के जो कि लड़कों में ज़्यादातर ये चीज़ देखी जाती है, ठीक? तो ये तो हो गया भैया आपका कि इंसिडेंस कितना होता है, तो 15 या उससे ऊपर के बच्चों में देखा जाता है और बॉयज़ में ज़्यादातर देखा जाता है। अगर मैं बात करूँ कॉजेज़ की, तो क्या-क्या वजह होती है कि बच्चा Delinquency की तरफ जा रहा है या deliquent हो जाएगा या हो जाएगी, तो उसके कॉजेज़ में मुख्यतः तीन कॉजेज़ आते हैं, that is biological cause, social cause और अदर कॉजेज़। तो भाई बायोलॉजिकल कॉज के बारे में अगर हम बात करें तो बायोलॉजिकल कॉज क्या होगा? बायोलॉजिकल कॉज होगा कि हेरिडिटरी डिफेक्ट हो सकता है, ग्लैंडुलर इम्बैलेंस हो सकता है और एक्स्ट्रा वाई क्रोमोसोम हो सकता है। अब बायोलॉजिकल कॉज में हमने बोल तो दिया हेरिडिटरी डिफेक्ट का मतलब क्या है? वो हम नाइन्टीज की पिक्चरों में देखते थे ना, खूनी का बेटा खूनी है, ये तो गंदा खून है, ये तो बाप पे गया है। ये फालतू की बातें थी, ये थ्योरेटिकल है हेरिडिटरी डिफेक्ट कि भाई ऐसा देखा गया है, थ्योरेटिकल है कि अगर उनके जीन्स में चला आ रहा है एग्रेसिव होना, उनके जीन्स में चला आ रहा है एंटी सोशल होना, सब थ्योरेटिकल है। मैं मेरी बात मानो तो ये आज की डेट में तो I don't think कि ये सही होगा, पर थ्योरेटिकल है तो आपको लिखना पड़ेगा हेरिडिटरी डिफेक्ट। उसके अलावा ग्लैंडुलर इम्बैलेंस हो सकता है कि हार्मोनल चेंजेस होते हैं बच्चे में, तो खूब कुछ ज़्यादा ही टेस्टोस्टेरोन हो गया, भाई में बूस्ट हो गया, तो भाई एंटी सोशल एक्टिविटीज या एग्रेसिवनेस की तरफ चला गया। एक्स्ट्रा वाई क्रोमोसोम तो एक फैक्टर है भाई साहब, हम जेनेटिक्स एंड हेल्थ वाला चैप्टर जब पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि जब एक एक्स्ट्रा वाई क्रोमोसोम आ जाता है तो बच्चा ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है, ज़्यादा एंटी सोशल नेचर का हो जाता है, ऐसा हमने देखा है। तो बायोलॉजिकल कॉजेज में ये हो गया। ये ज़्यादातर थ्योरेटिकल है, ज़्यादा प्रैक्टिकल कॉजेज जो है ना वो है सोशल कॉजेज। अब ना सोशल कॉजेज में कौन-कौन से हैं, तो देखो भैया सोशल कॉजेज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्रैक्टिकल कॉज है, दैट इज पेरेंटल निग्लेक्ट. अब ना आज की लाइफ को देखो, आज की लाइफस्टाइल को देखो तो ज़्यादातर माता-पिता दोनों ही वर्किंग होते हैं, बच्चे पे ध्यान नहीं देते हैं, अपने काम में अपनी टेंशन्स में लगे रहते हैं, तो बच्चे पे ध्यान नहीं देंगे तो बच्चा यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ होते हुए एंटी सोशल एक्टिविटीज़ में लिप्त हो जाएगा, तो वो Delinquency की तरफ चला जाएगा। दूसरी कॉमन चीज़ जो देखी गई है कि बच्चा Delinquency की तरफ गया, ऐसे घरों में ब्रोकन होम्स में देखा गया। ब्रोकन होम्स क्या होते हैं? या तो माता-पिता अलग हो गए हैं या माता या पिता में से किसी एक की मृत्यु हो गई है। तो ऐसी सिचुएशंस में भी देखा गया है कि वो लोग ध्यान नहीं दे पाए, वो लोग ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए तो बच्चा Delinquency की तरफ चला गया, एंटी सोशल एक्टिविटीज में लिप्त हो गया। एक यहाँ ये ज़्यादा प्रैक्टिकल लगता है ना, पेरेंटल निग्लेक्ट और ब्रोकन होम्स, <laughs> लेकिन इसमें भी एक वो अपना थ्योरेटिकल वाला भी है, दैट इज स्टेप मदर. वो नाइन्टीज की पिक्चरों में होता था ना कि सौतेली माँ आ गई है, सौतेली माँ की वजह से मेरी जिंदगी खराब हो गई तो मैं खूनी बन गया, डकैत बन गया। तो ये थ्योरेटिकल है, इसको याद रखना और रखना, लेकिन बाकी दोनों प्रैक्टिकल है भाई साहब, पेरेंटल निग्लेक्ट और ब्रोकन होम्स, तो इनको तो याद रखना ही रखना है। उसके अलावा कुछ और कॉजेज भी होते हैं, जैसे अर्बनाइजेशन, सिनेमास, टेलीविजन। अर्बनाइजेशन यानी अर्बनाइजेशन का मतलब होता है शहरीकरण। अब आप ज़्यादातर गाँव में जाओगे तो वहाँ पे एकदम शांत सुकून वाली ज़िंदगी होती है, शहर का ताम झाम चिकिर चिकिर नहीं होती है। मगर जैसे जैसे शहरीकरण होता जा रहा है, गाँव के लोग शहर आते हैं, वहाँ पे वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, वहाँ की लाइफस्टाइल से कोप अप नहीं कर पाते हैं, तो फिर वही एंटी सोशल एक्टिविटीज़ में लिप्त हो जाते हैं बच्चे, deliquent हो जाते हैं बच्चे। तो ये एक वजह है शहरीकरण जैसे जैसे हो रहा है। ज़रूरी नहीं है ऐसा होगा, लेकिन होता है। उसके अलावा ये जो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, मम्मी से बहुत चप्पलें खाई हैं इसके चक्कर में, सिनेमाज एंड टेलीविजन, बच्चा ना टीवी देख देख के बिगड़ रहा है, ये ना पिक्चरों का असर है जो ये ऐसा हो गया है। मतलब हम हम आपके हैं कौन भी देख के आएँगे ना, उस पर भी बोलेंगे पिक्चर देख के बिगड़ गया ये लड़का। तो सिनेमाज और टेलीविजन भी एक कॉमन कॉज है कि भैया कुछ ज़्यादा ही एक्शन मूवी देख लें तो खुद ही एक्शन करने उतर गए, कुछ ज़्यादा ही सिनेमा या टेलीविजन्स में एक से एक सी ब्रेकिंग बैड देख लिया तो भैया हम ड्रग्स में उतर गए, मनी हाइस्ट देख लिया तो हम बैंक लूटेंगे, इनफैक्ट जीओटी देखने तो पता नहीं कितनों ने winter is winter is coming winter is coming के चक्कर में खुद को आर्या स्टार्क बना लिया। तो ये भी है अर्बनाइजेशन, सिनेमास, टेलीविजन्स, इन सब के चक्कर में ही पता नहीं कितने लड़के जॉन स्नो बनने के चक्कर में निपट गए। तो ये भी एक वजह है कि भैया बच्चा क्यों Delinquency की तरफ जा सकता है। ठीक, तो बायोलॉजिकल कॉजेज, सोशल कॉजेज और अदर कॉजेज। अब जैसा कि मैंने हमेशा कहा कि जब भी आप प्रिवेंटिव मेजर्स की बात करो तो जो कॉजेज हैं उनको ठीक कर दो तो वही प्रिवेंटिव मेजर्स हो जाएँगे। तो कॉजेज में हमने पढ़ा था ना broken homes, broken families, parent neglect. तो सबसे पहला काम आप क्या करो, फैमिली लाइफ को इम्प्रूव कर दो बच्चों की। फैमिली लाइफ को इम्प्रूव करना है तो क्या करो, पेरेंट्स को पकड़ो, मतलब माता पिता को पकड़ो और भैया उनको शुरू से ही प्रिपेयर करो कि भैया पेरेंटहुड होता क्या है, कैसे सिखाया जाता है, कैसे बच्चे को बड़ा करना है, लालन पालन अच्छे से कैसे करना है, वो उनको सही में सिखाओ। क्योंकि आज की जो वर्किंग जनरेशन है ना, उस चक्कर में वो लोग कुछ आता नहीं है, बच्चे पे ध्यान नहीं देते हैं, बच्चा अपना अलग निकल जाता है। तो इसलिए पेरेंट्स को पहले से प्रिपेयर करना चाहिए पेरेंटहुड के लिए। तो ये बहुत अच्छे तरीका है कि भाई बच्चे को Delinquency की तरफ जाने से बचाया जा सकता है। स्कूल, स्कूलिंग में आपको क्या करना है, स्कूल में ना टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप अगर अच्छा है ना, तो फिर वही है कि भाई बच्चा अगर घर में कोई ध्यान नहीं दे रहा बच्चे पे, तो स्कूल में तो ध्यान दे रहे हैं टीचर्स, तो अच्छा है। इनफैक्ट अगर आप अच्छा एनवायरनमेंट बना के रखेंगे स्कूल में तो टीचर्स नज़र रख सकते हैं कि ऐसा तो नहीं कोई बच्चा ज़्यादा एग्रेसिव हो रहा है, deliquency की तरफ जा रहा है, तो फिर उसकी रिपोर्ट कर सके पेरेंट्स को और सीनियर्स को, जिससे कि उस पर ध्यान दिया जा सके। उसके अलावा भी कई सोशल वेलफेयर सर्विसेज होती हैं, ये भी आप कर सकते हो, जैसे रिक्रिएशनल फैसिलिटीज या काउंसलिंग प्रोवाइड कर सकते हो। भाई आपने ढूंढ के निकाल लिया कि ये बच्चा एग्रेसिव बहुत ज़्यादा है, ये बच्चा बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव है, या ये बच्चा बहुत ज़्यादा deliquency की तरफ एंटी सोशल नेचर है, तो उसकी वो जो एनर्जी है उसको दूसरी तरफ डेविएट कर दो, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज में कर दो कि भैया पेंटिंग करे, सिंगिंग करे, स्पोर्ट्स में जाए, उस तरफ उसकी एनर्जी ज़्यादा खर्च हो। और काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है ऐसे चक्करों में कि भैया आप बकर बिछाओ, बकर से ही आधी मुश्किलें तो सॉल्व हो जाती हैं, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है प्रिवेंटिव मेजर्स में, ठीक। तो इतनी चीज़ें तो हो गई जो आपको juvenile delinquency में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब juvenile delinquency आपका स्टार क्वेश्चन है। शॉर्ट नोट आपको कहीं ना कहीं तो फंसेगा, या तो आपको सेशनल में फंसेगा, या तो आपको पीयू में फंसेगा, या तो आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में फंसेगा, और कहीं नहीं तो आपको जो नीट है वहां आ जाएगा, या फिर अभी जो अगला आने वाला है नेक्स्ट उसमें कहीं ना कहीं फंस जाएगा। लेकिन juvenile delinquency बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक, थ्योरी के लिए भी। अब अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में जुवेनाइल सीधा पूछ लेते हैं, जुवेनाइल का मतलब बताओ, deliquency डिफाइन deliquency, deliquent का मतलब बताओ, सीधा बोल देते हैं। और बोल देते हैं कि भाई जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में कुछ चेंजेस हुए हैं क्या अभी, तो आपको बताना है कि भैया आप 16 या उसके ऊपर वाला अगर कोई जघन्य अपराध करता है जैसे कि रेप या मर्डर, तो उस पर बड़ों के जैसा आप केस चला सकते हो और सजा दिला सकते हो। उसके अलावा एमसीक्यूज बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसमें हमको एमसीक्यूज भी जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मुझे ये मिला था कि भैया जुवेनाइल का मतलब क्या होता है, तो ऐसा कोई बच्चा या बच्ची जिसने 18 साल कंप्लीट ना किए हो। एक एमसीक्यू मुझे ये मिला था कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत क्या चेंजेस हुए हैं, तो वही 16 या उसके ऊपर का जघन्य अपराध अडल्ट के जैसे केस कर सकते हो। तो ये कुछ एमसीक्यूज भी मुझे मिले थे जो आपको पता होने चाहिए, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको juvenile delinquency में पता ही होनी चाहिए। Thank you.